जी वेलकम है आप सभी का M two R five की इस क्लास में। इसमें Chapter wise MCQ discuss करेंगे और ये आपकी M two R five की लास्ट क्लास होगी। कहने का मतलब इसके बाद हम एम टू आर फाइव की कोई भी क्लास अपलोड नहीं करेंगे। एम वन आर फाइव का जितना सिलेबस हमें कराना था, जितने क्वेश्चन पेपर सोल्व कराने थे, जितने MCQ हमें कराने थे, हम आपको करा चुके हैं। जितनी भी वीडियो बनानी थी वो हमने अपलोड कर दी हैं। अब एम वन आर फाइव की भी कोई वीडियो नहीं आएगी, अब केवल पाइथन की वीडियो आएगी, अगर आएगी तो एक दो, ठीक है। ये एम टू आर फाइव की लास्ट क्लास है, Chapter wise MCQ discuss करेंगे और इस क्लास को देखने के बाद आपका एग्जाम अच्छा जाएगा, कहने का मतलब मेरा ये है, ठीक है। पहले जिन बच्चों ने इस वीडियो को देखा, क्योंकि पहले जो जनवरी 2022 में आप, आपका एग्ज़ाम हुआ था उसमें मैंने ये पीडीएफ आपको दी और उसमें भी सॉल्व कराई थी, तो बहुत से बच्चों का एग्ज़ाम पास हुआ एम टू आर फाइव का, ठीक है। तो इसमें एक बार फिर आपके लिए रिवीजन के लिए लेकर आए हैं और कल आपका एग्ज़ाम होगा, शायद कुछ बच्चों का परसों होगा। तो जब भी आपका एग्ज़ाम है एम टू आर फाइव का, इस क्लास को जरूर देख लेना, एग्ज़ाम से पहले तेज़ स्पीड में करके देख सकते हैं। और ये क्लास कितने घंटे की होगी ये मैं नहीं कह सकता, हो सकता है एक घंटे में कंप्लीट कर दूँ, आठ चैप्टर हैं और आठ के आठ का रिविज़न एक घंटे में मैं करा दूँ आपको, ठीक है। तो ज़्यादा बात ना करते वीडियो शुरू करता हूँ। और बस आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी से, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बाकी काम मेरा है, किस तरीके से क्वेश्चन बताने हैं आपको और कैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे वो आप मुझ पर छोड़ दीजिए। आठ चैप्टर हैं, एक बार थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि एम टू आर फाइव के बारे में सिलेबस आपको पता होगा। पहला चैप्टर है introduction to web design, editor, H T M L, C S S, C S S framework, JavaScript, Angular J S और फोटो एडिटर है, वेब पब्लिशिंग एंड ब्राउजिंग है। टोटल आठ चैप्टर हैं एम टू आर फाइव में और इन आठ चैप्टर के MCQ हम इस एक ही वीडियो में कर लेंगे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। देखिए चैप्टर वन है इंट्रोडक्शन टू Web design. मैं फटाफट क्वेश्चन पढ़ूंगा, उसके बाद आंसर बताऊंगा और फिर आगे बढ़ जाएंगे। अगर आपको जल्दी से रिवीजन करना है, मैं पहले क्वेश्चन पढ़ूँ, फिर उसके बाद चार ऑप्शन पढ़ूँ, उसके बाद चार ऑप्शन में से मैं पूछूँ बताइए कौन सा आंसर है, तो बहुत टाइम लग जाएगा इसमें और आपके पास टाइम है नहीं, ठीक है ना। तो टीसीपी सामान्यतः इनमें इस्तेमाल किया जाने वाला प्रोटोकॉल है। टीसीपी की फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल इसकी फुल फॉर्म होती है, चार लेयर इसमें होती है। तो कह रहा है कि किस में इस्तेमाल होता है, तो आपका नेटवर्क लेयर किसमें, टीसीपी जो है आपका किसमें यूज़ होता है, transport layer, option number C right answer हो जाएगा इसका, ट्रांसपोर्ट लेयर में इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, इंटरनेट पर इंटरनेट प्रोटोकॉल के किस संस्करण यानी वर्जन का सबसे अधिक उपयोग किया जाता है? सबसे अधिक किसका उपयोग करते हैं? I P V four का, लेकिन I P V six भी आ गया है आपका, internet protocol version four, internet protocol version six. I P V four बत्तीस बिट का होता है, I P V six एक सौ अट्ठाईस बिट का होता है, ठीक है। जो इसमें I P V six है वो आपका नया वर्जन है, वो कब लॉन्च हुआ? उन्नीस सौ निन्यानवे में आपका I P V six launch हुआ और उन्नीस सौ इक्यासी में नाइनटीन एट्टी वन में आपका I P V four launch हुआ था, ये आपको याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री है, एक मान्य यानी वैलिड ईमेल एड्रेस कौन सा है इसमें से? तो ऑप्शन नंबर ए पे है Ahmad at the rate Gmail dot com, ये आपकी वैलिड ईमेल है। बाकी की आप चेक कर लेंगे यहाँ पे, ऐसे क्वेश्चन को आप देख लें एक बार, एट द रेट से शुरू नहीं हो सकता है, इसमें डबल डॉट लगा दिया और इसमें आपका क्या लगा दिया, इसमें भी डबल डॉट के साथ शुरू हुआ है, ये सारे गलत हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर ए सही आंसर है आपका। डेटा लिंक लेयर पर त्रुटि का यानी गलती का पता इसके द्वारा लगाया जाता है, किसके द्वारा लगाया जाता है गलती का पता? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर डी।
Cyclic redundancy code. O S I में कितनी लेयर होती हैं? ओ एस आई में आपकी सात लेयर होती हैं और सातों को याद करने की ट्रिक आपको मैंने बताई थी कि सातों को, सातों लेयर को आप याद कैसे रख सकते हैं। ओ एस आई में सात लेयर होती हैं, सातों लेयर आपके सामने हैं। देखिए सात लेयर हैं, सातों लेयर आपके सामने, और इसमें से एक लेयर से क्वेश्चन या दो लेयर से क्वेश्चन जरूर आएगा आपके एग्जाम में। सातों लेयर आपको याद होनी चाहिए। याद करने का तरीका है, प्यारे दोस्त नरेश तुम्हारी शादी पर आऊँगा, तो इस तरीके से आप इसको याद कर सकते हैं। पी से फिजिकल लेयर है आपकी, डी से डाटा लिंक लेयर है, एन से नेटवर्क लेयर, टी से ट्रांसपोर्ट लेयर, एस से सेशन लेयर, पी से प्रेजेंटेशन लेयर और ए से आपकी एप्लीकेशन लेयर होती है। क्वेश्चन आपके एग्जाम में ऐसे पूछा जाएगा कि बताइए फिजिकल लेयर और नेटवर्क लेयर के बीच में, यानी फिजिकल लेयर और नेटवर्क लेयर के बीच में कौन सी लेयर आती है, तो डाटा लिंक लेयर आती है। कौन सी लेयर आती है? डाटा लिंक लेयर आपकी आती है। ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा बी, ठीक है, इसमें बता रहा हूँ कि बी हो जाएगा, बी, बी वाला डाटा लिंक लेयर। कह रहा है कि इसकी ट्रिक बता दी मैंने आपको, प्यारे दोस्त नरेश तुम्हारी शादी पर आऊँगा, ये इसकी ट्रिक है, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इसको आप याद कर सकते हैं। ओ एस आई मॉडल की लेयर है, बताइए कौन सी है ओ एस आई की लेयर। अभी आपने नाम पढ़े हैं सातों लेयर के, तो पूछ रहा है कि कौन सी है, प्रेजेंटेशन लेयर भी है, एप्लीकेशन लेयर भी है और ट्रांसपोर्ट लेयर भी है। ये सारी की सारी ओ एस आई की लेयर है। Option number D right answer हो जाएगा ऑल। क्या हो जाएगा जी? डी ऑप्शन सही। U R L, U R L की फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर इसकी फुल फॉर्म होती है। डोमेन नेम से क्या तात्पर्य है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सर्वर, यानी यू आर एल से तात्पर्य क्या है, सर्वर से है। क्वेश्चन नंबर एट है, सेल आधारित आर्किटेक्चर को इस रूप में जाना जाता है, बताइए। सेल आधारित आर्किटेक्चर को एटीएम, एटीएम की full form automatic teller machine होती है, लैन की full form local area network होती है, मैन की मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क होती है और वैन की वाइड एरिया नेटवर्क होती है। तीनों फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, तीनों नेटवर्क के प्रकार है, लैन, मैन और वैन। किसी से भी क्वेश्चन आ सकता है, आप इनकी फुल फॉर्म याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है, माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित एक वेब पब्लिशिंग टूल है front page, option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा, option number B. Question number दस है, एक सॉफ्टवेयर जो किसी सिस्टम में बाहरी एक्सेस को रोकता है तो उसको फायरवॉल कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? फायरवॉल कहते हैं। एक सिक्योरिटी होता है, साइबर सिक्योरिटी कह सकते हैं उसको। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, टेलनेट क्या है? टेलनेट एक दूर संचार नेटवर्क है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। कौन सा केबल आमतौर पर लीनियर बस टोपोलॉजी से जुड़ा हुआ है? कौन सा इसमें से ऐसा नेटवर्क है जो लीनियर बस टोपोलॉजी से, लीनियर बस टोपोलॉजी से जुड़ा हुआ है? तो इसका क्या हो जाएगा? Option number C, thin coaxial cable. अगर आप इस पीडीएफ को लेना चाहते हैं, जी मैं ये कह रहा था कि अगर आपके पास टाइम नहीं है वीडियो देखने का तो आप इस पीडीएफ को ले सकते हैं। इसके लिए आपको पचास रुपये पे करना होगा, ठीक है। ये मेहनत है जिसने ये पीडीएफ टाइप किया है उसकी, उसको ये पैसे दिए जाएंगे, मैं इन्हों इन पैसों को नहीं रखूँगा, ठीक है भाई। तो बताना है, ये ये मैंने टाइप नहीं किया, ये मैंने टाइप करवाई है। तो इसका right answer option number C हो जाएगा, थिन कोएक्सियल केबल। वैसे आप ना ही ले तो अच्छा है, आप इसको वीडियो को देखिए, यहाँ से रिवीजन हो जाएगा, तेज़ स्पीड में आप करके देख सकते हैं। I P V four में I P address कितने बिट का होता है? I P V four में I P address आपका बत्तीस बिट का होता है और I P V six में एक सौ अट्ठाईस बिट का होता है। यहाँ पर सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। I P V six में I P address बता दिया मैंने आपको कितने बिट का होता है, एक सौ अट्ठाईस बिट का होता है, ऑप्शन नंबर डी।
इंटरनेट पर वेब ट्रैफिक को, ये देखिए ये क्वेश्चन ये आएगा प्रोटोकॉल से, यानी इंटरनेट पर फाइलों को ट्रांसफ़र करने के लिए किस प्रोटोकॉल का यूज़ किया जाता है, तो हम यूज़ करते हैं एफटीपी का। ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा। ये कह रहा है कि वेब ट्रैफिक को, तो यहाँ पर ये गलत है, फॉल्स हो जाएगा इसका। हालांकि आपके एग्जाम में हो सकता है ट्रू फॉल्स ना आए, क्योंकि अभी तक जो आपके एग्जाम होते थे MCQ के, 100 MCQ वाले, उसमें आपके ट्रू फॉल्स एक भी देखने को नहीं मिला, तो इसलिए ट्रू फॉल्स पर ज़्यादा ध्यान नहीं दूंगा मैं इस बार। यूआरएल में डोमेन नेम से क्या तात्पर्य है, सर्वर से बता दिया। एचटीटीपी का full form hyper text transfer protocol होता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। एचटीएमएल का full form hyper text markup language होता है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इजी है, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे जो फ्री के नंबर आप समझ सकते हैं। एसएमटीपी का full form simple mail transfer protocol होता है और एसएमटीपी किस लिए यूज़ किया जाता है, मेल को ट्रांसफ़र करने के लिए या के लिए हम एसएमटीपी का यूज़ करते हैं। एफटीपी का यूज़ बता दिया आपको, फाइलों को ट्रांसफ़र करने के लिए, full form file transfer protocol होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, A S P is Microsoft product, तो ये ट्रू हो जाएगा। जे पी ई जी का फुल फॉर्म क्या होता है, joint photographic expert group, option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is founder of W W W. W W W जो है इसकी full form world wide web होती है। टिम बर्नर्स-ली ने पहला वेब ब्राउजर बनाया 1989 में, इसको पहला वेब ब्राउजर कहा गया। इसको बनाया किसने, टिम बर्नर्स-ली ने बनाया इसको, डच प्रोग्रामर थे। अरपा का full form advance research project agency होता है और इसकी स्थापना 1969 में, उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। कब की गई थी, नाइनटीन सिक्सटी, एक मिनट, 1969 में इसकी स्थापना की गई। लेकिन अगर ऑप्शन में 1969 ना हो तो आप 1960 का दशक लगाएंगे, ये आपको याद रखना है। अमेरिका में इसकी स्थापना हुई, पहला नेटवर्क है जिसको अरपा के नाम से जाना गया। किस प्रकार की फिजिकल केबल में सबसे तेज संचारण गति है, तो फाइबर ऑप्टिक केबल में सबसे तेज संचारण गति होती है, कम्युनिकेशन की गति होती है। Option number C right answer हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा मान्य इमेज फॉर्मेट नहीं है। टिफ भी होता है, पीडीएफ भी, पीडीएफ की full form portable document format होती है, जेपीजी की फुल फॉर्म आपको बताइए अभी, और एमपीजी जो है ये मान्य इमेज फॉर्मेट नहीं है, ये इनवैलिड फॉर्मेट है, ठीक है, यानी इस तरीके का कोई भी फाइल फॉर्मेट नहीं होता। इनमें इंटरनेट पर भेजी जाने वाली जानकारी के टुकड़े को पैकेट कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। डाउनलोड का अर्थ है अपने कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में फाइल को कॉपी करना, फॉल्स हो जाएगा। इंटरनेट पर अपलोड करते हो फाइल, ये ट्रू फॉल्स है, ये नहीं पढ़ेंगे। मेल सर्वर से मेल लाने के लिए हम पी ओ पी थ्री का यूज़ करते हैं। अगर आपको मेल प्राप्त करनी है तो पी ओ पी थ्री का यूज़ किया जाएगा, और आपको मेल भेजनी है तो एस एम टी पी का, और फाइलों को ट्रांसफ़र करना है इंटरनेट पर तो एफ टी पी का। ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर है। मेल सर्वर को मेल भेजने के लिए किस प्रोटोकॉल का, देखिए मेल भेजने की बात हुई है, simple mail transfer protocol option number B है। एस एम टी पी का संबंध किससे है, इलेक्ट्रॉनिक मेल से है, क्योंकि सिंपल मेल तो मेल आ गया ना फुल फॉर्म में भी, तो मेल से संबंध होता है। इलेक्ट्रॉनिक ईमेल में का मतलब इलेक्ट्रॉनिक होता है। वेब ब्राउज़र को वेब क्लाइंट के रूप में भी जानते हैं, ये सही हो जाएगा आपका। Secure socket layer S S L किसके द्वारा विकसित किया गया, तो नेटस्केप के द्वारा विकसित किया गया। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है।
ये कुछ ट्रू फॉल्स वाले हैं, ये हम पढ़ेंगे नहीं। डब्ल्यू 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 का पूरा नाम वर्ल्ड वाइड वेब है, ये सही हो जाएगा। सी एस एस का full form cascading style sheet होता है, ये आपके एग्जाम में आएगा ही आएगा क्वेश्चन, ठीक है, आएगा ये क्वेश्चन। नेक्स्ट है कि वेबसाइट कितने प्रकार की होती है। देखिए वेबसाइट होती है आपकी दो प्रकार की। वेबसाइट कितने प्रकार की? दो प्रकार की, स्टैटिक वेबसाइट और डायनामिक वेबसाइट। वेबसाइट दो प्रकार की होती हैं। मोडेम की गति मापने के लिए कौन सी इकाई है? B P S, bits per inch, option number इसका हो जाएगा बी वाला सही। ईमेल में सीसी का मतलब कार्बन कॉपी होता है और बीसीसी का मतलब ब्लाइंड कार्बन कॉपी होता है। दो क्वेश्चन है, दोनों क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन पूछ सकता है या इनकी फुल फॉर्म पूछ सकता है। डेटा प्राप्त करने वाले एक एप्लीकेशन को क्या कहते हैं? क्लाइंट प्रोग्राम कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। ट्रू फॉल्स नहीं पढ़ेंगे, मैं आपको बता चुका हूँ। वर्चुअल दुनिया डैश नामक एक कंप्यूटर लैंग्वेज का उपयोग करके बनाई गई, तो वी आर एम एल का करके ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। यू आर एल का full form uniform resource locator होता है, इसका right answer option number A हो जाएगा। यू आर एल कितने, यू आर एल के कितने भाग होते हैं? यू आर एल के कितने भाग होते हैं? तीन भाग होते हैं यू आर एल के। Option number C, web server को इंटरनेट से जोड़ने के लिए एड्रेस की आवश्यकता होती है, तो आईपी एड्रेस की। आईपी का मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है। कंप्यूटर अपराध को डैश के रूप में भी जानते हैं। अगर आप कंप्यूटर अपराध करते हैं, क्राइम करते हैं आप, तो उसका किस में रखते हैं? साइबर क्राइम में रखते हैं। कंप्यूटर को हैक करना हमेशा गलत या अपराध माना जाता है, तो इसमें आपको ऑप्शन में दे सकता है सही, गलत, कभी कभी, इस तरीके से ऑप्शन बना देगा। ट्रिपल सी का फेमस क्वेश्चन है। तो कंप्यूटर को हैक करना गलत माना जाता है, ये क्वेश्चन अलग है। कंप्यूटर को हैक करना हमेशा गलत माना जाता है, ये फॉल्स हो जाएगा। क्यों? क्योंकि कभी कभी सरकार को भी कंप्यूटर हैक करना पड़ता है, इसलिए इसको हमेशा गलत नहीं माना जाता। क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट है उसके कंप्लीट होते हैं MCQ. क्वेश्चन नंबर ये सेकंड है जिसका नाम है एडिटर्स, इसके फटाफट कर लीजिए। नोटपैड एप्लीकेशन ओपन करने के लिए कौन सा तरीका सही है? तो ये जो चार ऑप्शन लिखे गए हैं इसमें से बी वाला जो तरीका है वो बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, नोटपैड एप्लीकेशन में शब्दों के साइज को बदलने के लिए आप फ़ॉन्ट पर क्लिक करेंगे। किस पर क्लिक करेंगे? फ़ॉन्ट पर। अगर आपको शब्दों का साइज चेंज करना है। मौजूदा नोटपैड विंडो को सेव करने के लिए आप सेव पे क्लिक करेंगे। अगर आपको एडिट करना है, कट कॉपी पेस्ट करना है तो एडिट पे क्लिक करेंगे। नोटपैड एप्लीकेशन के साथ काम करते समय एक मेनू पर क्लिक करने के बाद दिए गए ऑप्शन को खोलता है, उस मेनू का नाम है file menu, option number A हो जाएगा। नोटपैड एप्लीकेशन में वर्ड रैप एनेबल नहीं होने पर क्या होगा? एंटर की दबाने तक लेटर एक ही पंक्ति में टाइप किए जाएंगे। उस फा, उस फाइल एक्सटेंशन का नाम क्या है जिसके साथ नोटपैड डॉक्यूमेंट को सेव किया जाता है? तो इसका हो जाएगा option number A dot T X T. या क्वेश्चन पूछेगा नोटपैड फाइल का एक्सटेंशन क्या है, तो डॉट टी एक्स टी वहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा। एच टी एम एल फाइल का extension dot H T M या डॉट एच टी एम एल होता है। एच टी एम एल की full form hyper text markup language होती है। नोटपैड में किसी मेनू में केवल दो ऑप्शन है, वर्ड रैप और फॉन्ट। किस में है? कौन सा है वो option? Option number A format menu. कौन सा मेनू होगा? फॉर्मेट मेनू होगा। नोटपैड मेनू बार में कौन सा आइटम नहीं है? बताइए कौन सा आइटम नहीं है? तो option number B insert item नहीं है। नोटपैड एप्लीकेशन के साथ काम करते समय पिछली सेव की गई फाइल को आपको खोलना है तो आप क्या करोगे? ओपन करोगे। कंट्रोल ओ इसकी शॉर्टकट की होती है। सेव की शॉर्टकट की कंट्रोल एस और सेव एज की कंट्रोल शिफ्ट एस होती है। पेंट ब्रश टेक्स्ट एडिटर है, यानी एम एस पेंट आपका क्या टेक्स्ट एडिटर है, ये गलत हो जाएगा। ये सारे वो लिखे हैं true false. Notepad text editor है, ट्रू हो जाएगा। नोटपैड प्लस प्लस भी आपका टेक्स्ट एडिटर होता है, ठीक है।
तो आप इसको देख लीजिए। नोटपैड जो है आपका वो क्या ऐसा होता है, नोटपैड एक प्रोप्राइटरी टेक्स्ट एडिटर है, नहीं इसको आप फ्री में डाउनलोड नहीं कर सकते, फ्री में इंस्टॉल नहीं कर सकते इसको आप, ये सही है। जो नोटपैड प्लस प्लस है वो आपका फ्री ओपन सोर्स होता है। क्वेश्चन यहीं से पूछेगा, यही दो पूछेगा। देखिए हम डैश का उपयोग करके एच टी एम एल कोड लिख सकते हैं, तो हम नोटपैड प्लस प्लस का, क्योंकि ये एक टेक्स्ट एडिटर है और हमें कोडिंग करने के लिए एक वेब ब्राउज़र की ज़रूरत होती है, इंटरनेट कनेक्शन की आवश्यकता होती है और एक टेक्स्ट एडिटर की हमें आवश्यकता होती है। नोटपैड प्लस प्लस एक सॉफ्टवेयर है, कैसा फ्री है और ओपन सोर्स है, आप इसको फ्री में डाउनलोड करके इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं। आधिकारिक तौर पर नोटपैड प्लस प्लस किसके लिए उपलब्ध है आधिकारिक तौर पर? तो विंडोज़ के लिए, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा विंडोज़। ये ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ऑपरेटिंग सिस्टम यानी सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है। मैक का full form media access control होती है, 48 बिट्स का होता है। लिनक्स भी आपका ओपन सोर्स है, फ्री होता है। यूनिक्स आपका फ्री नहीं होता, ओपन सोर्स नहीं होता। नोटपैड प्लस प्लस सपोर्ट करता है सिंटैक्स होल्डिंग को। किसको सपोर्ट करेगा? सिंटैक्स होल्डिंग को सपोर्ट करेगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नोटपैड प्लस प्लस विभिन्न प्लगइन को सपोर्ट करता है जो आपकी इनमें सहायता कर सकते हैं दो डॉक्यूमेंट की तुलना करने में, कोड कंपाइल करने में और टेक्स्ट कार्य और मैक्रो रिकॉर्डिंग करने में। सही आंसर डी ऑप्शन नंबर हो जाएगा, यानी ऑल। नोटपैड प्लस प्लस में मल्टी एडिटिंग के लिए सपोर्ट को इस मेनू में नेविगेट करके एनेबल किया जा सकता है। तो सेटिंग, प्रेफरेंस, एडिट, एडिटिंग पर जाओ, इनेबल और कंट्रोल प्लस माउस क्लिक और सिलेक्शन से भी कर सकते हैं। नोटपैड प्लस प्लस में कंपेयर प्लगइन इनके बीच अंतर जानने में बहुत मदद करता है, तो फाइल के दो वर्जन के लिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 24 पढ़िए। डैश एडोब का एक ओपन सोर्स कोड एडिटर है। यह H T M L, C S S और जावास्क्रिप्ट के लिए बिल्ट इन सपोर्ट के साथ विशेष रूप से वेब डिज़ाइनरों की ज़रूरतों पर केंद्रित है। तो इसका हो जाएगा option number A Bracket. Question के यानी क्वेश्चन पढ़िए, आंसर पढ़िए, क्वेश्चन ऐसे ही आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। और इसमें सारे सारे क्वेश्चन जो है प्रीवियस ईयर के हैं या जो पूछे जा सकते हैं वो क्वेश्चन है, जो फालतू के हैं वो मैं आपको करा ही नहीं रहा, ठीक है, वो मैं स्किप कर रहा हूँ। ये सारे प्रीवियस ईयर के हैं क्योंकि आप जानते थे पहले ट्रू फॉल्स आते थे, 10 MCQ, 10 आपके मैचिंग आते थे और 10 फिल इन द ब्लैंक्स, तो ये सारे वही क्वेश्चन है, इसलिए मैं इनको नहीं करा रहा आपको, क्योंकि क्वेश्चन आपके एग्जाम में 4 ऑप्शन देके पूछेगा, अब आपको ऐसे कैसे समझ आएगा, तो ये मैं नहीं करा रहा हूँ। यह एक open source free text editor है, तो कौन सा है इसमें से फ्री और ओपन सोर्स? तो नोटपैड प्लस प्लस आपका फ्री है, नोटपैड फ्री नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चैप्टर 3 के MCQ चल गए हैं यहाँ पे। चैप्टर 3 का नाम है H T M L basics. Question number 1, ये 2018 जुलाई और 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है, तो इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि बोल्ड करने के लिए किसका यूज़ करोगे आप, तो स्ट्रॉन्ग का यूज़ करते हैं, ऑप्शन नंबर बी। देखिए बी टैग के अलावा अगर पूछे कि बोल्ड करने के लिए किस टैग का यूज़ करते हैं, तो हम बी टैग का यूज़ करेंगे। इटैलिक के लिए हम आई टैग का यूज़ करेंगे, यानी आई और इस तरीके से बंद कर देंगे। अंडरलाइन के लिए हम इसके अंदर यू रख देंगे, यू, ठीक है। तो ये सारे टैग आपको याद रखने हैं।
बी टैग के अलावा कौन सा दूसरा टैग टेक्स्ट को बोल्ड करता है? तो अगर आप स्ट्रॉन्ग करोगे तो भी टेक्स्ट आपका मोटा हो जाएगा, बोल्ड हो जाएगा, और बी टैग का यूज़ करोगे तो भी आपका टेक्स्ट बोल्ड हो जाएगा। यही क्वेश्चन ने पूछा है कि आपको बी टैग का यूज़ नहीं करना, ऐसा दूसरा कौन सा टेक्स्ट है या दूसरा कौन सा टैग है जिसके द्वारा आपका टैग टेक्स्ट जो है वो बोल्ड हो जाएगा, तो स्ट्रॉन्ग है, option number B. H T M L page पर कौन से टैग का उपयोग करके पिक्चर डिस्प्ले की जा सकती है? तो I am जी। क्या हो जाएगा इसका? I am जी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगर आपको लगता है कि किसी क्वेश्चन का आंसर गलत बता दिया गया बाई मिस्टेक, तो आप उसको कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, लेकिन क्वेश्चन आपको पूरा लिखना पड़ेगा। सबसे छोटे आकार की हेडिंग के लिए हम यूज़ करते हैं एच सिक्स का, और सबसे बड़े आकार की हेडिंग के लिए हम यूज़ करते हैं एच वन का। एच टी एम एल में छः हेडिंग होती है एच वन से एच सिक्स तक, और सबसे बड़ी होती है आपकी एच वन और सबसे छोटी होती है आपकी एच सिक्स, ठीक है। तो सबसे छोटे आकार की पूछी है यहाँ पर, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा एच सिक्स। वेबसाइट से क्या तात्पर्य है? वेबसाइट किससे मिलकर बनती है? यूआरएल से, वेब स्पेस से और एचटीएमएल कंटेंट से। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए हम बी टैग का यूज़ करते हैं, इटैलिक करने के लिए आई टैग का यूज़ करते हैं, अंडरलाइन के लिए हम यू टैग का यूज़ करते हैं। बैकग्राउंड में रंग डालने के लिए सही एचटीएमएल कोड, सही एचटीएमएल कोड कौन सा है? तो body colour, body BG colour, और उसके बाद कौन सा कलर डालना है आपको वो आप लिखेंगे। कौन सा टैग आपके पेज में हॉरिजॉन्टल लाइन इंसर्ट करता है? तो एच आर टैग। कौन सा टैग होगा वो? एच आर टैग होगा, option number A. H T M L में ए टैग का उपयोग क्या बनाने के लिए किया, किया जाता है? जनवरी 2019 में ये क्वेश्चन आया, तो लिंक बनाने के लिए किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी। 16 मिनट की क्लास है और तीसरा चैप्टर हमारा चल रहा है, बहुत तेज़ी से हम चल रहे हैं। एच टी एम एल डॉक्यूमेंट में सबसे पहला टैग कौन सा होना चाहिए? सबसे पहला टैग आपका एच टी एम एल होना चाहिए और सबसे लास्ट का टैग भी आपका एच टी एम एल ही होना चाहिए, लेकिन उसको हम स्लैश के द्वारा क्या करते हैं, स्लैश से हम उसको क्लोज करते हैं। समझ में आ गई बात? एच टी एम एल की फुल फॉर्म 2020 में पूछी गई, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज जिसकी फुल फॉर्म होती है, और एच टी एम एल का file extension dot H T M या डॉट एच टी एम एल हो सकता है। अगर आपको पूछेगा एच टी एम एल का फाइल एक्सटेंशन बताइए, एक में दे देगा एच टी एम, दूसरे में देगा एच टी एम एल, सी में देगा बोथ या डी में देगा नन ऑफ दीज, तो सी वाला सही आंसर हो जाएगा, ए और बी दोनों। एच टी एम एल डॉक्यूमेंट में सबसे आखिरी टैग कौन सा होना चाहिए? तो सब, सबसे आखिरी टैग मैंने आपको बता दिया एच टी एम एल ही होना चाहिए, लेकिन उसको स्लैश के द्वारा आप क्लोज करोगे, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा। एच टी एम एल डॉक्यूमेंट बनाने के लिए आपको क्या चाहिए होगा? केवल नोटपैड का उपयोग करके आप कर सकते हैं, ठीक है, यानी नोटपैड आपको चाहिए, एक टेक्स्ट एडिटर आपको चाहिए होगा, चाहे वो नोटपैड हो, सबलाइम टेक्स्ट एडिटर हो, कुछ भी चलेगा, लेकिन टेक्स्ट एडिटर होना चाहिए। एच टी एम एल डॉक्यूमेंट के विशिष्ट फॉर्मेटिंग कोड जिनकी सहायता से कंटेंट को प्रस्तुत किया जाता है वह कौन सा है? टैग्स है। देखिए मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, मैं बार बार सब्सक्राइब के लिए लाइक के नहीं बोल, लाइक के लिए नहीं बोलूँगा। अगर आप इतना काम भी नहीं कर सकते तो फिर देखिए अच्छा नहीं लगेगा हमें, ठीक है। सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं सब्सक्राइब करने के बाद अनसब्सक्राइब भी कर देते हैं, ऐसे भी होते हैं, ठीक है। तो आप उनमें से नहीं हो, इसलिए सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज़। एच टी एम एल डॉक्यूमेंट में टैग्स को बताइए। अपर केस में लिखना चाहिए, लोअर केस में लिखना चाहिए, अपर या लोअर केस में लिखना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका राइट आंसर। किसी में भी आप लिख सकते हैं। सबसे बड़े है, सबसे बड़े आकार की हेडिंग के लिए देखिए किसका यूज़ करेंगे, एच वन का यूज़ करेंगे। ये क्वेश्चन बार बार नहीं बताऊंगा, क्यों? क्योंकि मैं आपको एक बार बता चुका हूँ, सबसे बड़ी हेडिंग होती है एच वन और सबसे छोटी हेडिंग होती है आपकी एच सिक्स। सुनने में उल्टा लग रहा होगा लेकिन है यही। एच टी एम एल हम बता दिया, hyper text markup language. Tag H T M L में सुपर स्क्रिप्ट करने के लिए कौन सा टैग यूज़ किया जाता है? अगर आपको सुपर स्क्रिप्ट करना है तो आपको एस यू पी लिखना पड़ेगा, इसके अंदर क्या लिखना पड़ेगा, एस यू पी। लेकिन अगर आपको सब स्क्रिप्ट करना है तो क्या लिखना पड़ेगा आपको, आपको लिखना पड़ेगा एस यू बी। क्या लिखोगे, एस यू बी लिखना पड़ेगा। और इसमें शॉर्टकट की भी पूछ सकता है, एम वन आर फाइव में शॉर्टकट की पूछता है और इसमें टैग पूछता है। एच टी एम एल में अन अनऑर्डर लिस्ट के लिए क्यों कौन सा टैग यूज़ होता है, तो यू एल। यू का मतलब होता है अन और एल का मतलब होता है ऑर्डर, वो अनऑर्डर लिस्ट, सॉरी अन, यू का मतलब अनऑर्डर और एल का मतलब लिस्ट, इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। एच टी एम एल में डेफिनेशन लिस्ट के लिए यह टैग उपयोग किया जाता है, तो इसके लिए यूज़ करते हैं डी एल का। किसके लिए, डी एल का डेफिनेशन लिस्ट के लिए, ऑप्शन नंबर इसका सी हो जाएगा। एच टी एम एल में H T M L tag case sensitive होते हैं क्या? नहीं, केस सेंसिटिव नहीं होते, ऑप्शन नंबर भी हो जाएगा फास्ट। 2016 में ट्रू फॉल्स में ये क्वेश्चन आया था। अभी सारे ट्रू फॉल्स के हैं, इनको मैं डिस्कस नहीं करूंगा, आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। वेबसाइट कितने प्रकार की होती है? वेबसाइट आपकी दो प्रकार की होती है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डायनेमिक होती है और आपकी कौन सी होती है, स्टैटिक। चलिए ये सारे ट्रू फॉल्स हैं, इसको नहीं बताऊंगा। H T M L tag case sensitive नहीं है, ये देखिए ये आया था आपके एग्जाम में। एक्स एम एल का full form extensible markup language होती है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लिख लीजिए। इसका इस्तेमाल बेस, इसका इस्तेमाल स्टैटिक वेब पेज बनाने के लिए, तो एच टी एम एल का, आपको कोई भी वेब पेज बनाना हो, स्टैटिक बनाना हो या डायनामिक बनाना हो, एच टी एम एल का यूज़ करना ही पड़ेगा। वेबसाइट बनाते, बनाने के लिए हम एच टी एम एल कोडिंग का ही तो यूज़ करते हैं। मेटा एलिमेंट को एच टी एम एल पेज के डैश सेक्शन में जोड़ा जाता है, तो किस में जोड़ा जाता है, एच टी एम एल, यानी मेटा टैग आपके हेड सेक्शन में आएगा, option number D. Line break करने के लिए हम बी आर टैग का यूज़ करते हैं। लाइन को ब्रेक करने के लिए किस टैग का यूज़ किया जाता है, बी आर टैग का। एच टी एम एल में हेडिंग लिखने के लिए हमारे पास कितनी हेडिंग है, एच वन से एच सिक्स तक हैं, सिक्स, सिक्स तक हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सिक्स हेडिंग होती है। एच टी एम एल एक फाइल है जो अन्य सूचनाओं से जोड़ती है। चलिए इटैलिक के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, इटैलिक के लिए हम आई टैग का यूज़ करते हैं, ऑप्शन नंबर इसका हो जाएगा ए। पूरा इटैलिक नहीं लिखना, केवल आई से काम चल जाता है। चलिए देखते चलिए आप इसको, अगर आपको पढ़ना नहीं है तो आप देखते चलिए, मैं नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि चार ऑप्शन नहीं दिए गए। एच टी एम एल को कैसी लैंग्वेज मानते हैं, मार्कअप लैंग्वेज मानते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। उसमें दे देगा एच टी एम एल को कैसी लैंग्वेज मानते हैं, मार्कअप लैंग्वेज, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, दो ऑप्शन और बना देगा। इस तरीके से क्वेश्चन के ऑप्शन तो बना देगा वो, लेकिन आपको समझना पड़ेगा बस। देखिए ये इंपॉर्टेंट है। एच टी एम एल में डिज़ाइन किए गए पेज को क्या कहते हैं, वेब पेज कहते हैं। ऑप्शन चार दे देगा, वेब पेज कहते हैं, डायनेमिक पेज कहते हैं, चार मतलब चार ऑप्शन बनाने ही पड़ेंगे उसे कैसे भी करके, तो आपको सही आंसर पे जाना है, उसको वेब पेज कहते हैं। और एच टी एम एल प्रोग्राम को किस एक्सटेंशन के साथ सेव किया जाता है, तो एच टी एम एल या डॉट एच टी एम एल के डॉट एच टी एम, लेकिन डॉट लगाना ज़रूरी होगा एच, एच से पहले दोनों में। एच टी एम एल भी हो सकता है इसका फाइल एक्सटेंशन और डॉट एच टी एम भी हो सकता है, ठीक है। चलिए डी आई वी डॉक्यूमेंट में एक सेक्शन को परिभाषित करता है। चलिए ये तो हो गया। और हाँ, ये क्वेश्चन है होमवर्क के लिए, मैंने क्वेश्चन दिया था शायद आपको। होमवर्क के लिए क्वेश्चन ये है कि हॉरिजॉन्टल के लिए किस टैग का यूज़ करते हैं, एच आर टैग का यूज़ करते हैं। अब आपको होमवर्क क्वेश्चन क्या देना, कल आपका एग्जाम है तो आप कहाँ चक्कर में पड़ोगे। M two R five chapter four, देखिए ये नाम है जिन्होंने आंसर दिए थे, गौरव त्रिवेदी, गेमिंग मास्टर, और ये है, ये लिखे रहे हैं, रितु का भी नाम है, रुचि कुमारी भी है। सी एस एस का फुल फॉर्म क्या होता है, कैस्केडिंग स्टाइल शीट होता है। ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर ए है। सेकंड क्वेश्चन है, एच टी एम एल और X H T M L page पर हेड सेक्शन में किस एलिमेंट का उपयोग किया जाता है? अगर हम पेज को सजाने के लिए करें तो हम यूज़ करते हैं किसका, लिंक का। किसका, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका लिंक। हम सी एस एस कोड के साथ कमेंट कैसे लिख सकते हैं? आपको कमेंट लिखनी है तो slash star a comment star slash, इसका ऑप्शन नंबर ए है। क्वेश्चन के में जो आप ऑप्शन देगा इसी तरीके से देगा, इसको आप रट भी सकते हैं तो काम चल जाएगा। जब हम image screen image dot P N G लिखते हैं तो दोहरे कोट्स के अंदर इमेज डॉट पी एन जी का तात्पर्य क्या होगा, वैल्यू होगा इसका सही answer, option number C. Question का आंसर पहले से हाईलाइट इसलिए है क्योंकि आपका टाइम वेस्ट ना किया जाए और जिन बच्चों ने ये ई बुक ली उनको पढ़ने में आसानी हो। यदि आप डी आई वी बॉर्डर और इसके इनर टेक्स्ट के बीच कुछ मार्जिन जोड़ना चाहते हैं तो आप सी एस एस प्रॉपर्टी का उपयोग करेंगे, पैडिंग ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। किसी एलिमेंट के टेक्स्ट साइज को नियंत्रित करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए कौन सी सी एस एस प्रॉपर्टी का उपयोग किया जाता है? तो इसका हो जाएगा आपका सी वाला ऑप्शन, यानी फ़ॉन्ट साइज़। यदि आप एक पैराग्राफ एलिमेंट को लाल रंग कैसे देंगे? पी यानी पैराग्राफ और उसके अंदर आप कलर रखेंगे, कलर कौन सा रख रहे हो, रेड रख रहे हो, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। एक नई लिस्ट बनाने के लिए तथा एक हाइपरलिंक को शामिल करने के लिए किस टैग का यूज़ करेंगे? ऑप्शन नंबर ए का हम यूज यानी एल वन का यूज़ करेंगे, एल आई का है, ठीक है। कौन सा सिलेक्टर उन एलिमेंट का चयन करता है जो सिलेक्टर एस से मेल नहीं खाते? तो इसका हो जाएगा सी वाला ऑप्शन यानी नोट एस। कौन सा सिलेक्टर उन एलिमेंट का चयन करता है जो पेरेंट्स का पहले चाइल्ड है, फर्स्ट ऑफ टाइप? इसका हो जाएगा भाई ऑप्शन नंबर सी। ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। कौन सा सिलेक्टर डायरेक्ट डेस डेंसेंट डेंसेडेंट का चयन करता है? तो E plus F, E plus F option number C. कौन सा सिलेक्टर आईडी एट्रीब्यूट के साथ किसी टैग का चयन करता है? तो इसका हो जाएगा आपका B, hash I D. Next है क्वेश्चन नंबर तेरह, फॉन्ट वेरिएंट प्रॉपर्टी के लिए कौन सी वैल्यू उचित नहीं है? तो लार्ज कैप्स। कौन सी प्रॉपर्टी टेक्स्ट का फॉन्ट साइज निर्धारित करती है? Font size option number B. कौन सा फंक्शन फिल्टर प्रॉपर्टी द्वारा उपयोग के लिए एक एलिमेंट के रंग फ्लिप करता है? उसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इन्वर्ट। ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। कौन सा रंग प्रारूप एलिमेंट की स्पष्टता को परिभाषित करने के लिए रंग के लिए अल्फा चैनल वैल्यू निर्धारित करने के लिए एक चौथे वैल्यू के साथ C S S three H T M L की वैल्यू है, तो H S L A option number D इसका राइट आंसर जाएगा, ये कलर है।
टेबल की चौड़ाई कितनी होनी चाहिए ताकि टेबल की चौड़ाई ब्राउज़र विंडो की वर्तमान चौड़ाई में एडजस्ट हो जाए? तो सौ परसेंट, ऑप्शन नंबर बी इसका हो जाएगा। और ये ट्रू फॉल्स हैं जिसको हम पढ़ेंगे नहीं। देखिए सी एस एस के बारे में कुछ पॉइंट लिखे हैं मैंने, इसको आप देख लीजिए। सी एस एस का मतलब कैस्केडिंग स्टाइल शीट होता है। सी एस एस बताता है कि एच टी एम एल एलिमेंट को स्क्रीन, पेपर या अन्य मीडिया में कैसे शो किया जाए। इस क्लास को पूरी देख लेना, रिवीजन के तौर पे अच्छी रहेगी। जिन बच्चों ने रिवीजन नहीं किया उनके लिए खासकर, और जिन्होंने कर भी लिया है रिवीजन तो उनके लिए तो और अच्छी रहेगी, उनका और रिवीजन हो जाएगा, एग्जाम में कोई क्वेश्चन छूटे ना। सी एस एस बहुत कम, बहुत काम बचाता है ये। यह एक यह एक साथ कई वेब पेजों को, कई वेब पेजों के लेआउट को नियंत्रित करता है, कंट्रोल करता है, और एक्सटर्नल स्टाइल शीट को सी एस एस फाइलों में स्टोर हम कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वो चैप्टर फाइव है आपका, जिसका नाम है सी एस एस फ्रेमवर्क। ये फ्रेमवर्क है और सी एस एस की फुल फॉर्म कई बार पूछी गई है। कैस्केडिंग स्टाइल शीट इसकी फुल फॉर्म होती है। W three dot C S S क्या है? यह एक फ्रेमवर्क है। क्या है? यह एक फ्रेमवर्क है। ऑप्शन नंबर डी इसका हो जाएगा। और कैसा फ्रेमवर्क है ये? ये फ्री में उपयोग कर सकते हैं आप इसको, फ्री में उपयोग किया जाने वाला फ्रेमवर्क है। पूछा गया है क्वेश्चन नंबर दो में, देखिए W three dot C S S is कैसा है? ट्रायल वायर है, यानी केवल आप इसका ट्रायल कर सकते हैं, या शेयर वायर है, या पेड है। तो ये फ्री में यूज़ किया जाने वाला एक फ्रेमवर्क है W three dot C S S. W three का मतलब वर्ल्ड वाइड वेब कंसोर्टियम होता है, अगर सी लगा देता, लेकिन केवल डब्ल्यू तीन बार है तो वर्ल्ड वाइड वेब होगा बस। देखिए W three dot C S S का मतलब क्या है? World wide web cascading style sheet. W तीन बार है यानी वर्ल्ड डब्ल्यू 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 है ये, बस डब्ल्यू डब्ल्यू तीन बार ना लिख के डब्ल्यू थ्री लिख दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है W three dot C S S क्या कर सकता है? ये वेब डेवलपमेंट को गति दे सकता है और उसको ईजी बना सकता है, सरल बना सकता है। नेक्स्ट है W three dot C S S अन्य अन्य सी एस एस फ्रेमवर्क की तुलना में ये आसान है। कैसा है? आसान है। और क्या कह रहा है? W three dot C S S के मूल सिद्धांतों में से एक है ऑल ऑफ द एबव, सारे के सारे, सभी ब्राउज़र के लिए समानता, सभी डिवाइसेस के लिए समानता। ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका D, all of the above. W three dot C S S है अन्य सी एस एस फ्रेमवर्क की तुलना में ये तेज भी है, आसान भी है, मैं आपको बता चुका हूँ। इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। इसमें से एक रिस्पॉन्सिव वेबसाइट आसानी से विकसित की जा सकती है किसके द्वारा? W three dot C S S के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट है डैश एक आधुनिक सी एस एस फ्रेमवर्क है जिसमें बिल्ट इन रिस्पॉन्सिवनेस होती है, इसका हो जाएगा W three dot C S S. W three dot C S S के साथ वेबसाइट बनाते समय किसकी ज़रूरत नहीं है? तो जे क्वेरी की आपको ज़रूरत नहीं पड़ती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, W three dot C S S के साथ वेबसाइट बनाते समय जावा स्क्रिप्ट की ज़रूरत आपको नहीं पड़ती है। ठीक है, डब्ल्यू ये ट्रू फॉल्स है, इसको मैं पढ़ूंगा नहीं।
अब आप ये कहोगे कि फिर जब पढ़ोगे नहीं तो फिर लिखे क्यों है भाई? जब पहले लिखे थे जब आपका सिलेबस चेंज नहीं हुआ था, यानी एग्जाम पैटर्न चेंज नहीं हुआ था आपका। W three dot C S S classes में क्लास डैश क्लास सबसे महत्वपूर्ण है, तो डब्ल्यू थ्री कंटेनर क्लास सबसे महत्वपूर्ण है। डैश क्लास सभी प्रकार के नोट्स और कोड्स प्रदर्शित कर सकता है, तो डब्ल्यू थ्री पैनल होगा इसका right answer option number D. देखते चलिए फटाफट क्लास तेज स्पीड में, आपको तेज स्पीड करने की जरूरत नहीं है, मैं ही बहुत तेज बोल रहा हूँ। डैश क्लास का उपयोग सभी प्रकार के अलर्ट के लिए भी किया जा सकता है, इसका हो जाएगा option number D W three panel. Dash classes image और नोट दोनों के लिए उपयुक्त है, तो उसका हो जाएगा option number A W three code. Subscribe कर लीजिए, वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, आगे जो भी वीडियो आएंगी प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि इससे आपके ना पैसे लगते हैं ना कोई पेमेंट करनी है आपको। तो सब्सक्राइब करने में आप मूवी के चैनल भी सब्सक्राइब करते हो, कॉमेडी के चैनल भी सब्सक्राइब करते हो, तो एक पढ़ाई का चैनल सब्सक्राइब कर लोगे तो क्या हो जाएगा आपका, इससे आपकी स्टोरेज तो भरेगी नहीं फ़ोन की कि आपका फोर जी बी का रैम, वो फोर जी बी रैम है आपका फ़ोन भर जाएगा। तो प्लीज़ कर लीजिए, चार जी बी में है आपका फ़ोन। क्लासेज सभी प्रकार के, इसका हो जाएगा W three tables option number B. Question आएगा तो ऐसे ही आएगा चार ऑप्शन के साथ, इसलिए ध्यान से देखते चलिए, बस आपको क्लास को देखते चलना है। डैश क्लास सभी प्रकार की एक सभी प्रकार की लिस्ट को हैंडल कर सकता है, तो W three U L unordered list. ये ट्रू फॉल्स है, इसको पढ़ूंगा नहीं। ये देखिए डैश क्लास एक वाइडर टेक्स्ट स्पेसिफाई करती है, डब्ल्यू थ्री वाइड। ये देखिए W three dot C S S एक रिस्पॉन्सिव फ्लूइड ग्रिड का समर्थन करता है, तो बारह कॉलम ऑप्शन नंबर ए। यदि आप चाहते हैं कि रिस्पॉन्स यदि आप चाहते हैं कि इमेज रिस्पॉन्सिवनेस के कारण छोटी या बड़ी हो तो C S S with property किस पर सेट करनी पड़ेगी, सौ परसेंट पर सेट करनी पड़ेगी आपको। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का। टी डी टैग का यूज़ किस लिए किया जाता है? T B tag T T D T D tag का यूज़ किस लिए करते हैं? टेबल रिकॉर्ड के लिए। सौ परसेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, इतना मैं कॉन्फिडेंट हूँ, देख सकते हैं आप। सिक्स चैप्टर है आपका, दो चैप्टर और बचे हैं इसके अलावा जावा स्क्रिप्ट एंड एंगुलर जेएस। और टाइम कितना हो गया वीडियो को? टाइम उनतीस मिनट हुआ है। उनतीस मिनट में तीस मिनट में हमने पांच चैप्टर कंप्लीट कर लिए। चैप्टर सिक्स है आपका जावा स्क्रिप्ट के साथ किस प्रकार के इमेज मैप्स का उपयोग किया जा सकता है, तो क्लाइंट साइड इमेज मैप्स का ऑप्शन नंबर बी। शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, ठीक है, अगर उनका भी एग्जाम है तो, अगर नहीं है तो नहीं करना, कोई दिक्कत नहीं है। नेटस्केप में कौन से टैग माउस इवेंट को संभाल सकते हैं? ऑप्शन नंबर ए। कौन से टैग है? ए टैग है। कौन से कौन सबसे अच्छा गेट सिलेक्शन फंक्शन का वर्णन करता है? तो cursor selected keys value return करता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नेटस्केप और आई ई में निम्नलिखित में से कौन सी नेविगेटर ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज समान है? तो navigator dot app code name option number A. JavaScript में एक डेट ऑब्जेक्ट कैसे बनाया जा सकता है? डेट ऑब्जेक्ट नेम लिखेंगे इक्वल न्यू डेट, उसके बाद आप क्या यूज़ करेंगे? पैरामीटर्स, ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। किसे जावास्क्रिप्ट ऑपरेटर नहीं माना जाता? तो दिस को आप जावास्क्रिप्ट ऑपरेटर नहीं मान सकते, बाकी न्यू है, डिलीट है, टाइप ऑफ है, इनको आप मान सकते हैं। एंगुलर ऐप को इनिशियलाइज करने के लिए निम्न में से किस डायरेक्टिव का उपयोग किया जाता है? तो एन जी ऐप का यूज़ करेंगे। किसका? N G app, option number B.
एंगुलर जेएस, जेएस का मतलब जावास्क्रिप्ट है। एंगुलर जेएस एक्सप्रेशन किसका उपयोग करके लिखे जाते हैं? तो डबल ब्रेसेस जैसे एक्सप्रेशन, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका जी, ए हो जाएगा। ये ट्रू फॉल्स है। जावास्क्रिप्ट को सर्वर साइड स्क्रिप्ट भी कहा जाता है, तो इसका क्या हो जाएगा? Live wire, option number A. ये पढ़ सकते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह इंपॉर्टेंट है। H T M L page वे एम्बेडेड किए गए डैश जावास्क्रिप्ट स्टेटमेंट यूजर के इवेंट जैसे माउस क्लिक, फॉर्म इनपुट और पेज नेविगेशन को जवाब दे सकते हैं क्लाइंट, क्लाइंट और साइड। निम्नलिखित में से कौन सा फंक्शन एक बार में एक फंक्शन को रजिस्टर करने की अनुमति देता है? तो set time out function, option number A हो जाएगा इसका। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप H T M L document के अंदर एक्सटर्नल जेएस कोड को शामिल करने के लिए निम्नलिखित में से किस एट्रीब्यूट का उपयोग करेंगे? तो एस आर सी का, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, जब अर्थमेटिक वैल्यूज़ कम्युनिकेशन के दौरान इनी इनडेफिनिट होगा, ये इनडेफिनिट या इनफाइनाइट वैल्यू होती है तो जावास्क्रिप्ट इनफाइनाइट प्रदर्शित करेगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। जावास्क्रिप्ट में किसे एरे नहीं माना जाता? तो जीरो के द्वारा विभाजन, ऑप्शन नंबर बी हुआ इसका सही। जावास्क्रिप्ट को डैश द्वारा इंटरप्रेट किया जाता है। एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है, अपनी वेबसाइट को मोबाइल के अनुकूल बनाने के लिए किसका उपयोग करते हैं, लाइट का या रिस्पॉन्सिव का? तो हम करते हैं रिस्पॉन्सिव का यूज़ करते हैं। किसका? रिस्पॉन्सिव का। ये देखिए, किसी विशेष प्रॉपर्टी के मौजूद होने के टेस्ट मौजूद होने को टेस्ट करने के लिए किस ऑपरेटर का उपयोग किया जाता है? तो इनका करते हैं। किसका? इनका करते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ट्रू फॉल्स के हैं, इनको ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे इन पर। निम्न में से कौन सा टर्नरी ऑपरेटर है? कौन सा है टर्नरी ऑपरेटर? तो question mark colon, option number C. किसे कभी कभी फादर ऑफ एंगुलर जेएस भी कहते हैं, यानी फादर ऑफ एंगुलर जेएस का पिता किसे कहा जाता है? मिस्को हैवरी, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये क्वेश्चन आ सकता है भाई आपके एग्जाम में। कह रहा है कि एनजी डायरेक्टिव के बारे में कौन सा कथन सही है? N G I N init directive Angular JS application data को इनिशियल करता है, और ये दोनों ही सही हैं, तो right answer option number C हो जाएगा। जावास्क्रिप्ट के अंत में क्या आना चाहिए? जैसे एच टी एम एल के अंत में स्लैश के साथ एच टी एम एल लगाते हो, तो इस जावास्क्रिप्ट के अंत में क्या आना चाहिए? ये आना चाहिए, ठीक है, script, the script. Chapter seven है, फोटोशॉप यूज, फोटोशॉप का यूज़ किस लिए करते हो आप? ग्राफिक्स के लिए करते हो ना, फोटो एडिट के लिए। कोई लड़की काली है तो उसको गोरी करने के लिए, कोई लड़का काला है तो उसको गोरा कर सकते हैं। इसलिए अगर आपका रिश्ता होगा तो आप ऐसे ही करवाओगे, है ना, या पहले से ही गोरे हो आप? चलो अच्छी बात है। What is full form of G I F? Graphic inter interchange format इसकी फुल फॉर्म होती है जी आई एफ की, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका राइट आंसर।
इनमें से कौन सा फॉर्मेट ट्रांसपेरेंसी का समर्थन करता है? तो इसका हो जाएगा पीएनजी। पीएनजी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो ट्रांसपेरेंसी का समर्थन करता है, सपोर्ट करता है। C M Y C M Y K इसका फुल फॉर्म क्या होता है? सियान मैजेंटा येलो ब्लैक होता है और इंपॉर्टेंट है ये, पूछ लेगा सी एम वाई के में वाई का मतलब क्या है या सी एम वाई के में के का मतलब क्या है। What is full form of R G B? दो हज़ार बीस में ये फुल फॉर्म आई और आर जी बी का फुल फॉर्म पूछा गया, रेड ग्रीन ब्लू इसकी फुल फॉर्म होती है, दोनों कलर के प्रकार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is full form of D P I dots per inch इसकी फुल फॉर्म होती है, इसलिए राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर ए। कौन सा सॉफ्टवेयर ग्रेडियंट टूल का उपयोग कर रहा है? तो फोटोशॉप है। क्या है? फोटोशॉप है, ऑप्शन नंबर सी। फोटोशॉप निम्न में से किस डुप्लीकेट लेयर ऑप्शन है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लेयर का। नेक्स्ट है फोटोशॉप में फाइल एक्सटेंशन क्या है, यानी फोटोशॉप का फाइल एक्सटेंशन क्या होता है ये पूछा गया है। सिंपल लैंग्वेज में अगर आपको बता दो डॉट क्या होगा, पीएसडी। क्या है? पीएसडी। किस कंपनी ने इमेज रेडी बनाया? बताओ किस कंपनी ने बनाया था इमेज रेडी? तो एडोब सिस्टम ने बनाया, ऑप्शन नंबर ए। लाइक नहीं किया होगा, उम्मीद करता हूँ यही, तो लाइक कर दो फिर, नहीं किया तो, और यह वीडियो पसंद नहीं आई हो तो मत करो, जो इंपॉर्टेंट है वो ये बता रहा हूँ मैं आपको, फालतू का नहीं बता रहा कुछ भी। फोटोशॉप में ये छोड़ो, फोटोशॉप में ऑटो कंट्रास्ट ऑप्शन प्राप्त करने के लिए सिलेक्ट करोगे, क्या सिलेक्ट करोगे? इमेज और एडजस्टमेंट सिलेक्ट करोगे, ऑप्शन नंबर बी। फोटोशॉप में कितने कलर मोड हैं? कितने कलर मोड होते हैं फोटोशॉप में? पांच कलर मोड होते हैं। फोटोशॉप में कितने प्रकार के ग्रेडियंट होते हैं? तो पांच ही प्रकार के ग्रेडियंट और पांच ही प्रकार के कलर मोड होते हैं। फोटोशॉप में कितने मार्की टूल हैं? तो फोटोशॉप में चार मार्की टूल हैं, ऑप्शन नंबर सी। फोटोशॉप में ऑटो कंट्रास्ट ऑप्शन प्राप्त करने के लिए हमें डैश सिलेक्ट करना होगा, तो इमेज एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। एम वन आर फाइव का अगर आपका भी एग्जाम है तो जितनी भी वीडियो एम वन आर फाइव की अभी हाल ही में बनाई है उनको भी देख लोगे तो काम चल जाएगा। खासकर लिब्रे ऑफिस, कैल्क, राइटर, इंप्रेस तीनों की वीडियो देख लेना, और एक लिब्रे ऑफिस की बनाई है केवल, उसमें तीनों डिस्कस किए, उनको भी देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका सिलेक्शन और उसके पास उसके आसपास के पिक्सल के चारों ओर ट्रांस बाउंड्री बनाकर किनारों को धुंधला करने को कहते हैं फेदरिंग। क्या कहते हैं? फेदरिंग कहते हैं। फोटोशॉप में स्ट्रोक का ऑप्शन प्राप्त करने के लिए आपको स्ट्रोक का ऑप्शन प्राप्त करना है और इसका राइट आंसर हो जाएगा एडिट मेनू में जाओगे। स्ट्रोक का मतलब थोड़ा सा गाढ़ा कह सकते हो आप। जेपीजी का मतलब क्या आप जानते हैं? जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट ग्रुप होता है जेपीजी का full form, option number A. What is full form G I F? Graphic interchange format, ये बता चुका हूँ। हम फोटोशॉप में फिल्टर मेनू के तहत वेरिएशन ऑप्शन पा सकते हैं, फॉल्स है ये, और हम ट्रू फॉल्स पढ़ेंगे नहीं। फोटोशॉप में आर्ट सिलेक्शन टूल है नहीं। टिफ का फुल फॉर्म क्या होता है? टिफ का टैग इमेज फाइल फॉर्मेट, क्या हो जाएगा? टैग इमेज फाइल फॉर्मेट होता है। <coughs> पेन टूल को एक्टिव करने के लिए क्या करोगे? शॉर्टकट की कह रहा है कौन सी है फोटोशॉप में? तो पी, कौन सी है? पी है। फोटो को अपने उद्देश्य के लिए सबसे प्रभावी बनाने के लिए उसे बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? एडिटिंग। आप एडिटिंग करोगे जब तो फोटो अच्छा होगा, गोरे से काले हो जाओगे, काले से गोरे हो जाओगे। ऐसा नहीं है जो काला है वही गोरा होगा, गोरे को भी काला कर देंगे फोटोशॉप में, समझे?
एक ग्रे स्केल इमेज में हमें अधिकतम कितने कलर मिलते हैं? तो दो सौ छप्पन कलर होते हैं। कितने? ये क्वेश्चन आपसे कैसे भी पूछ ले, दो सौ छप्पन अगर ऑप्शन में मिलेगा तो तुक्का मार के भी आ जाओगे, बात बन जाएगी आपकी। क्वेश्चन छोड़ना है नहीं एक भी, बस ये बात याद रखनी है, क्वेश्चन छोड़ना आपको नहीं है। कंट्रोल जे, एक लेयर को डुप्लीकेट करने की शॉर्टकट की कौन सी होती है? कंट्रोल जे होती है, option number A. Free transform box को एक्टिवेट करने की शॉर्टकट की क्या है? कंट्रोल के साथ में टी है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। हाइड शो करने की शॉर्टकट की कंट्रोल आर होती है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट है फोटोशॉप में फेदर का ऑप्शन पाने के लिए सिलेक्ट मेनू पर जाओगे, फोटोशॉप में ऑटो कंट्रास्ट ऑप्शन पाने के लिए इमेज एडजस्टमेंट पर जाओगे। और है आज का इमेज रेडी पैड सॉफ्टवेयर है तो ये फॉल्स हो जाएगा, ये फ्री है। आज का लास्ट चैप्टर है वेब पब्लिशिंग एंड ब्राउजिंग, आपकी सैंतीस मिनट की अभी तक क्लास हुई है, बस पाँच मिनट और रुकिए, क्लास खत्म। What is C M S in web design? Web design में सी एम एस का फुल फॉर्म क्या होता है? Content management system, option number A ही इसका सही है भाई। अपनी वेबसाइट को मोबाइल के अनुकूल बनाने के लिए किसका यूज़ करते हैं? तो रिस्पॉन्सिव का यूज़ करेंगे, रिस्पॉन्सिवनेस भी कह सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। सी एस एस का मतलब कैस्केडिंग स्टाइल शीट होता है। और कौन सा कथन गलत है? आप एच टी एम एल का उपयोग किए बिना एक वेबसाइट बना सकते हैं तो ये पागलपंती होगी। अगर आप ऐसा करना सोच रहे हैं तो ये क्या होगी? पागलपंती होगी ये। वर्ड प्रेस क्या है? यह एक सॉफ्टवेयर है जिसका उपयोग टेक्स्ट को प्रेस करने के लिए किया जाता है, option number A. S Q L का full form structured query language, इसकी फुल फॉर्म होती है, ऑप्शन नंबर ए। जावास्क्रिप्ट के बारे में कौन सा सही है? यह एक क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, option number B. P H P के बारे में कौन सा कथन सही है? यह एक सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, option number A. Next question है, कोएक्सियल केबल डैश टोपोलॉजी के लिए उपलब्ध होती है, तो बस टोपोलॉजी के लिए। डैश मेल प्राप्त करने के लिए पीओपी का यूज़ करते हैं, मेल सेंड करने के लिए एसएमटीपी का यूज़ करते हैं, मेल भेजने के लिए एसएमटीपी का। पहला ग्राफिकल वेब ब्राउज़र मोज़ेक है और पहला सर्च इंजन है आपका आर्ची। कौन सा है पहला सर्च इंजन? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चल रहे हैं, अब लास्ट चल रही है क्लास। पहला सर्च इंजन आर्ची। एचटीएमएल के संस्थापक टिम बर्नर्स ली। एचटीएमएल को डैश लैंग्वेज माना जाता है, तो एचटीएमएल को मार्कअप लैंग्वेज मानते हैं, एचटीएमएल को मार्कअप लैंग्वेज मानते हैं। एचटीएमएल टैग का उपयोग डॉक्यूमेंट का कंटेंट दिखाने के लिए। एचटीएमएल का फाइल एक्सटेंशन डॉट एचटीएम या डॉट एचटीएमएल हो सकता है, लेकिन डॉट लगाना ज़रूरी है। टैग को हॉरिजॉन्टल यानी हॉरिजॉन्टल के लिए मैंने आपको बताया था एच आर टैग का यूज़ करते हैं। जावास्क्रिप्ट एक डैश लैंग्वेज है, यह एक क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, option number B. F T P का फुल फॉर्म फाइल ट्रांसफर, ये क्या लिखा है फुल फॉर्म आप बताएँ। अच्छा जी लो आप बताओ भाई फुल फॉर्म क्या होती है एफ टी पी की। चलो क्वेश्चन में लिखा हुआ है।
उनतीस नंबर है, डैश एक पहला और पुराना पैकेट स्विचिंग है जिसमें जिसने T C P I P protocol suite implement किया, तो ARPA advance research project agency network. Computer crime के तौर पर जानते हैं हैकिंग को। अगर आप हैकिंग करते हैं, किसका कंप्यूटर हैक कर लोगे ना, तो वो कम किसमें आएगा, साइबर क्राइम में आएगा वो। डैश एक नेटवर्क है जो छोटे एरिया में काम करता है, लैन छोटे एरिया में काम करता है, वह जो मैन है वो इससे ज़्यादा बड़े एरिया में काम करता है, और वैन सबसे बड़े एरिया में, देशों महादेशों और महाद्वीपों में काम करता है। लैन की full form local area network, MAN की मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क और वैन की वाइड एरिया नेटवर्क लिखी हुई है, तीनों की स्क्रीनशॉट ले लो। डैश एक नेटवर्क है जो बड़े एरिया में काम करता है, वैन है। I P V six कितना लंबा होता है, एक सौ अट्ठाईस बिट का होता है। I P four बत्तीस बिट का होता है। मैक एड्रेस फोर्टी एट बिट का होता है। इसकी full form media access control होती है। एक्स एम एल की full form extensible markup language होती है। T C P I P transmission control protocol internet protocol होती है। नेक्स्ट है प्रोग्राम कोड स्वतंत्र रूप से उपलब्ध होते हैं, ओपन सोर्स होते हैं। यह एक सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, तो ए एस पी कौन सी है, ए एस पी है आपकी server side scripting language. E D I का full form electronic data interchange होता है। नेटवर्क टैपोलॉजी को यह भी कहते हैं, तो नेटवर्क टैपोलॉजी को क्या कहते हैं, network attribute archi architecture, sorry network architecture. Markup language X M L. किसी अच्छी से दिखने वाली वेबसाइट के ऑपरेशन पर भरोसा कर सकते हो क्या? बिल्कुल नहीं कर सकते, ऑप्शन नंबर बी। हैकर का टारगेट होता है आपका डेटा चुराना, बिल्कुल सही बात है। हैकर का उद्देश्य क्या है, आप उसने हैकर हैक ही क्यों किया आपका कंप्यूटर, डेटा चुराने के लिए। वेब ब्राउज़र के नाम बताने हैं आपको, सोफे जो सफारी है और ओपेरा, ये दोनों वेब ब्राउज़र हैं, ठीक है। क्रोम वेब ब्राउज़र है, गूगल सर्च इंजन है। डब्ल्यू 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 का full form world wide web ही होता है, बिल्कुल सही। S G M L standard generalise markup language होता है। टिम बर्नर्स-ली कौन है, डब्ल्यू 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 के फाउंडर, पहला वेब ब्राउज़र 1989, याद रखना ये तीनों क्वेश्चन। लोकप्रिय सर्च इंजन के नाम बताओ, लो सर्च इंजन के नाम लिखो तुम। Google search engine, Bing search engine, Yahoo search engine, Baidu search engine, DuckDuckGo search engine. और वेब ब्राउज़र के नाम बता दो, वेब ब्राउज़र लिखो, इंटरनेट एक्सप्लोरर, एज, क्रोम, ये सारे क्या हैं, वेब ब्राउज़र हैं। मेटा सर्च इंजन क्या है, मेटा सर्च इंजन के बारे में एक थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन है। मेटा सर्च इंजन एक विशेष प्रकार का सर्च इंजन है जो यूज़र द्वारा प्रदान किए गए इनपुट पर सर्च नहीं करता, बल्कि यह यूज़र क्वेरी को अन्य सर्च इंजन में भेजता है और अन्य सर्च इंजन से रिजल्ट प्राप्त करता है। आज का होमवर्क क्वेश्चन है, कंप्यूटर को हैक करना हमेशा क्राइम एंड कानूनन अपराध माना जाता है, क्या ये सही है या गलत, ये आपको कमेंट में कमेंट करके बताना पड़ेगा, ठीक है। होमवर्क क्वेश्चन है आपका, सभी को लिखना है यस या नो, ट्रू और फॉल्स में लिख देना सभी बच्चे। क्लास को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, ताकि उनका भी अच्छा एग्जाम जाए। और बिल्कुल थोड़ी सी भी अगर आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम लगती है किसी भी मॉड्यूल में, तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं, टेलीग्राम पे बता सकते हैं। हमारी तरफ से जितना भी हो पाएगा हम आपको उसका जो भी सॉल्यूशन होगा वो हम आपको ज़रूर देंगे, ठीक है। सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आपने नहीं किया है। आपसे एक बार फिर रिक्वेस्ट करते हैं और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।